एक समय की बात है एक जंगल में एक हंस और एक कछुआ रहते थे वे दोनों अच्छे दोस्त थे और एक दूसरे के साथ बहुत समय बिताते थे एक दिन वे दोनों एक देखभाल केंदर के पास जा रहे थे हंस बहुत उच्च उड़ता था और कछुआ धीमे गती से चलता था हंस अपनी उच्चता को देख कर गर्वित हो गया और कछुआ से बोला तुम मेरे साथ कभी भी नहीं उड़ सकते मैं तो आसमान में ही घूमता रहता हूँ कछुआ शांत रूप से मुस्कुराया और कहा तुम अच्छे तरीके से उड़ सकते हो लेकिन मैं पानी में अच्छे तरीके से तैर सकता हूँ हंस उस पर हंसते हुए बोला तुम्हें तैरना तो बहुत आसान है लेकिन उड़ना मेरे जैसे हंस के लिए कोई चुनोती पूर्ण कार्य है कछुआ चुपचाप आगे बढ़ा और एक देख भल केंद्र पहुँचा वहाँ उन्हें देख कर एक व्यक्ती ने कहा आप दोनों को देख कर मुझे यह शिक्षा मिलती है कि हर किसी की शक्तियाओं और क्षमताएं अलग-अलग होती है और हमें इसका सम्मान करना चाहिए हन्स ने कच्छुआ से माफी मांगी और उसने समझा कि हर किसी का अपना महत्व है इसके बाद हन्स और कच्छुआ एक दूसरे के साथ मिलकर अपनी अद्वितियता की महत्व पूर्णता को समझते हुए दोनों खुशहाली से अपने जीवन को आगे बढ़ाते रहे